इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
टूरिज्म से टेररिज्म तक, आइलैंड से आईसिस तक, पल्स ऑफ इंडियन ओशियन से रेडिकल इस्लामिक स्टेट तक, यह है मालदीव्स का सफर। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज के अपने वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि कैसे हिंद महासागर का यह लगभग 1200 द्वीपों वाला देश टूरिज्म के हब से टेररिज्म के गढ़ में बदल गया। कैसे इस देश में अलकायदा से लेकर आईसिस तक के रिक्रूटमेंट्स और फंडिंग हो रही है और कैसे फॉरेन टूरिस्ट यहां के रेडिकल एलिमेंट्स के टारगेट पर होते हैं। और सबसे बड़ी बात कि अब जब मालदीव ने भारत से पंगा ले ही लिया है तो क्या इसका खामियाजा उसे FATF के लिस्ट में शामिल होकर भी भुगतना पड़ सकता है? क्योंकि पिछले कुछ सालों में मालदीव्स ने हर वो काम किया है जो उसे FATF की लिस्ट में पहुंचा सकता है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि साल 2014 से 2018 के बीच आईसिस में भर्ती होने के लिए सबसे ज्यादा किस देश के लोग सीरिया गए? अगर आप ये सोच रहे हैं कि क्या यह देश मालदीव्स है, तो आपका अंदाजा बिल्कुल सही है। Sydney based think tank Lowy Institute की इस रिपोर्ट को देखिए। हेडिंग है Maldives the legacy of Islamic State. मतलब समझ रहे हैं आप इसका? इसका मतलब यह है कि इस्लामिक स्टेट का वारिस यानी उत्तराधिकारी है मालदीव्स। और इस रिपोर्ट में मालदीव से आईसिस में रिक्रूट होने वालों और उसे लेकर मालदीव्स की गवर्नमेंट की पॉलिसी पर बहुत डिटेल में रिसर्च की गई है। यह रिपोर्ट बताती है कि 5 लाख की आबादी वाला मालदीव से 250 लोगों ने आईसिस को ज्वाइन किया। ये दुनिया में किसी भी देश से जाकर आईएस में शामिल होने वालों की तुलना में कहीं ज्यादा था। जरा सोचिए, सीरिया मालदीव्स की कैपिटल माले से तकरीबन 5000 किलोमीटर के एयर डिस्टेंस पर बसा है। मालदीव से सीरिया जाने का कोई सीधा रास्ता भी नहीं है। मालदीव से आईसिस में भर्ती होने के लिए लोग सऊदी अरब और पाकिस्तान के रास्ते होते हुए इराक और सीरिया तक पहुंचते हैं। यह है मालदीव्स में आईसिस और रेडिकलाइजेशन का इंपैक्ट। आईसिस में शामिल हुए ज्यादातर लोग मारे जा चुके हैं। लोवी इंस्टीट्यूट की यह रिपोर्ट बता रही है कि 2013 से 2018 के बीच मालदीव्स की सत्ता में रही प्रेसिडेंट अब्दुल्ला यामीन की गवर्नमेंट की पॉलिसीज और बढ़ते रेडिकलाइजेशन पर आंखें उनके बंद कर लेने से देश में आईसिस का प्रभाव और ज्यादा बढ़ता चला गया।
गवर्नमेंट एजेंसीज को पता था कि उसके देश में लोग सीरिया जाकर आईसिस में रिक्रूट हो रहे हैं, लेकिन उसने इसे रोकने के लिए कोई कदम ही नहीं उठाया। तो सवाल यह बनता है भाई कि आखिर क्यों मालदीव्स के लोग आईसिस में भर्ती हो रहे हैं? इसकी वजहों पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले आपको यह बता दूं कि ऐसा नहीं है कि मालदीव्स के लोग सीरिया जाकर आईसिस में भर्ती हो रहे हैं और जंग लड़ रहे हैं, बल्कि खुद मालदीव्स भी इसका खामियाजा भुगत रहा है। मालदीव्स में भी टेरर अटैक्स बढ़ रहे हैं। अक्टूबर 2019 में मालदीव में मोहम्मद अमीन नाम के शख्स की गिरफ्तारी हुई। अमीन का नाम अमेरिकी गवर्नमेंट की टेररिस्ट लिस्ट में शामिल था। अमीन को मालदीव पुलिस ने रेडिकल और एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी को बढ़ावा देने और आईसिस के लिए रिक्रूटमेंट करने और उन्हें सीरिया और इराक जैसे देश में भेजने का आरोप लगाया। मालदीव्स में 2020 में तीन लोगों को चाकू मार दिया गया था। पुलिस ने तीन हमलावरों को अरेस्ट किया तो पता चला कि उनका भी लिंक आतंकवादी संगठन आईसिस से है। जिन लोगों को चाकू मारा गया था उसमें से दो चाइनीज थे और एक ऑस्ट्रेलियन था। 6 मई 2021 को मालदीव के फॉर्मर प्रेसिडेंट और तब के speaker of the parliament Mohamed Nasheed पर जानलेवा हमला हुआ। पुलिस ने इस मामले में 10 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया था। इस हमले के पीछे भी रेडिकल माइंडसेट वाले ग्रुप का हाथ बताया गया। एक्चुअली मोहम्मद नशीद ने अपने कार्यकाल के दौरान देश में कट्टरपंथी ग्रुप्स लगाम लगाने की आ, कोशिश की थी, उनके खिलाफ कई कार्रवाइयां की थी। यह हमला उसी का बदला था। अब 24 फरवरी 2022 की इस खबर को देखिए। मालदीव पुलिस ने आईसिस के करीबी को गिरफ्तार किया। 30 साल के इस शख्स को अमेरिकी जांच एजेंसी एफबीआई, दो यूरोपियन कंट्रीज की सिक्योरिटी एजेंसीज और मालदीव की पुलिस ने मिलकर पकड़ा। मालदीव पुलिस ने बताया कि यह शख्स 2015 से ही यूरोपियन कंट्रीज में टेरर एक्टिविटी करने और वहां के नेताओं को टारगेट करने की साजिश रच रहा था। साल 2007 में मालदीव में हुए एक भीषण ब्लास्ट में करीब 100 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। इनमें से कई टूरिस्ट भी थे। तब भी मालदीव की गवर्नमेंट ने इसके लिए रेडिकल ग्रुप्स को जिम्मेदार ठहराया था। साल 2022 में आईसिस से जुड़े 15 टेररिस्ट मालदीव में पकड़े गए। ये सभी मालदीव्स के ही रहने वाले थे। इंटरोगेशन में पता चला कि ये लोग radical Islamic preacher Zakir Naik की स्पीच सुनते थे। इसके बाद भारत से एनआईए की टीम भी जो है वो माले गई थी जांच के लिए। लेकिन मालदीव्स में टेरर अटैक की एक कहानी केवल इतनी नहीं है। बम ब्लास्ट, टूरिस्ट पर अटैक और इसके जैसे न जाने कितने टेरर केसेस मालदीव में हो चुके हैं और इसी वजह से अमेरिका, ब्रिटेन, कनाडा समेत कई देशों ने मालदीव्स जाने वाले अपने नागरिकों के लिए ट्रैवल एडवाइजरीज जारी की हुई है। और ये एडवाइजरीज केवल और केवल टेरर अटैक के खतरे को लेकर है। अब आपको अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की रिपोर्ट एक दिखाता हूं मैं, जिसमें मालदीव्स के टेरर लिंक का पूरा कच्चा चिट्ठा मौजूद है। यह है वो रिपोर्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूं। यह रिपोर्ट 31 जुलाई 2023 की है, मतलब ज्यादा पुरानी नहीं है। इस रिपोर्ट में मालदीव्स के टेरर लिंक्स, मालदीव के उन लोगों के नाम जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े थे और उन कंपनियों की डिटेल जो टेरर ऑर्गेनाइजेशंस को फंडिंग करती थी, उन सब का लेखा जोखा है, उन सब का नाम इसमें है। यह रिपोर्ट तब की है जब अमेरिका ने आईसिस से जुड़े 18 और अलकायदा के दो फैसिलिटेटर्स के साथ साथ 29 मालदीवियन कंपनीज को डेजिग्नेटेड टेररिस्ट घोषित किया था। और आपको बता दें कि आईसिस से लिंक्ड ये सभी 18 के 18 लोग उस मोहम्मद अमीन की कंपनी से जुड़े थे जिसे अमेरिका ने 2019 में आतंकी घोषित किया था। अब आपको यूएस होम ट्रेजरी की रिपोर्ट दिखाता हूं। इस रिपोर्ट में मालदीव्स की एडुसिटी, उसके टेरर सेल की डिटेल है। रिपोर्ट बताती है कि ये टेरर सेल 2018 से ही आईईडी और ड्रोन के जरिए बड़े ब्लास्ट की तैयारी कर रहा था। इसमें जिनाऊ नसीम का भी नाम है। जिनाऊ जो है ये, इसका डायरेक्ट कनेक्शन आईसिस खुरासान से है। वो सीरिया में मालदीव से भेजे गए फाइटर्स को फाइनेंशियल सपोर्ट भी पहुंचाता था। इस सेल में मोहम्मद तस्लीम का भी नाम है। तस्लीम मालदीव के फॉर्मर प्रेसिडेंट मोहम्मद नशीद पर हुए हमले का आरोपी है। यूएस होम ट्रेजरी की रिपोर्ट में अहमद अलीफ रऊफ, मोहम्मद इंतिहिफ और इब्राहिम अलीफ का नाम भी है। ये तीनों आईसिस से सीधे जुड़े हुए थे और मालदीव्स में अपना नेटवर्क बढ़ा रहे थे। इनका काम न केवल रिक्रूटमेंट का था बल्कि ये आईसिस के लिए फंडिंग भी जुटाते थे। चौंकाने वाली बात यह है कि मालदीव्स में सिर्फ आईसिस ही नहीं, अल कायदा का नेटवर्क भी डेवलप हो चुका है अच्छा खासा। देखिए, रिपोर्ट बहुत लंबी है और डिटेल बहुत ज्यादा, लेकिन मतलब साफ है, मालदीव्स आईसिस और अलकायदा के शिकंजे में आ चुका है। जब मोहम्मद नशीद की गवर्नमेंट वहां आई थी तब उसने देश में बढ़ते कट्टरवाद पर शिकंजा कसा था, काम किया था। साल 2019 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मालदीव्स गए थे। उन्होंने मालदीव्स की पार्लियामेंट को संबोधित किया था और तब भी उन्होंने स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म का मुद्दा उठाया था।
आतंकवाद हमारे समय की एक बड़ी चुनौती है। ये खतरा एक देश या एक क्षेत्र के लिए नहीं, ये खतरा पूरी मानवता के लिए है। कोई दिन नहीं, कोई दिन ऐसा नहीं जाता है जब आतंकवाद कहीं किसी जगह अपना भयानक रूप दिखाकर किसी निर्दोष की जान न लेता।
आतंकवादियों के न तो अपने बैंक होते हैं, न टंकसाल और न ही हथियारों की फैक्ट्री। फिर भी उन्हें धन और हथियारों की कभी कमी नहीं होती। कहां से पाते हैं ये सब? कौन देता है उन्हें ये सुविधाएं? आतंकवाद की स्टेट स्पॉन्सरशिप सबसे बड़ा खतरा बना हुआ है। यह बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि लोग अभी भी गुड टेररिस्ट और बैड टेररिस्ट का भेद करने की गलती कर रहे हैं।
पीएम मोदी ने तो आतंकवाद से साथ मिलकर लड़ने का आह्वान किया था, लेकिन एक तरह से यह संदेश भी मालदीव्स को दिया था कि गुड और बैड टेररिज्म में कोई फर्क नहीं है और ये उस देश के लिए भी खतरनाक है जो उसे स्पॉन्सर करते हैं। यानी अगर मैं ये कहूं कि पीएम मोदी ने उस वक्त भी मालदीव्स को चेतावनी दी थी कि आतंकवाद पर जिस तरह वहां कोई खास कार्रवाई नहीं की जा रही है, वो आगे चलकर घातक साबित हो सकती है। और अब जबकि मालदीव्स की नई सरकार सीधे India आउट का नारा लगाकर जीती है, तब हो सकता है कि भारत भी FATF में मालदीव्स का साथ नहीं देगा, या यूं कहें कि मालदीव्स को सबक सिखाने के लिए वो उसके खिलाफ भी जा सकता है। यह मेरी थियरी है। और एक बार मालदीव्स FATF के लिस्ट में चला गया तो समझिए उनकी और ज्यादा वाट लगनी तय है। आने वाले कई डिकेड्स तक वो इसके आफ्टर इफेक्ट्स झेलते रहेंगे। और मेरा ऐसा सोचना है कि ये जो मेरा सोचना है ये ऐसे ही हवा हवाई नहीं है, क्योंकि कई इंटरनेशनल एजेंसीज ने मालदीव्स में बढ़ते रेडिकलाइजेशन और एक्सट्रीमिस्ट पावर को लेकर चिंता जताई है। 2015 में जब पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद को जेल में डाल दिया गया था, तब human rights lawyer Amal Clooney ने मालदीव को सीधे तौर पर एक्सट्रीमिज्म के खतरे के बारे में आगाह किया था।
It is also shifting away from religious moderation towards more extremism. And it's actually estimated that today, on a per capita basis, the Maldives has the highest rate of recruitment to ISIS.
2023 में जब मालदीव्स के चुनाव के बाद चुने गए प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज्जू से भी आतंकवाद और कट्टरवाद पर सवाल पूछे गए थे, तब उन्होंने दावा किया था कि उनकी सरकार हालात में सुधार के लिए काम करेगी।
In, in any country, I think this issue is there where, uh, you know, some people goes to the extreme end. Um, for me, the way I want to address this is to educate the people. You know, our population is quite small. Um, for me, um, reaching out to people that has got a little bit extremist ideas is to bring them back to the main fold and to teach them, educate them about proper Islam.
लेकिन मुइज्जू से रेडिकलाइजेशन और एक्सट्रीमिस्ट पर एक्शन लेने को लेकर कोई उम्मीद नहीं है। उसकी वजह यह है कि वो खुद एक एक्सट्रीमिस्ट है और इसी दम पर वो चुनाव जीतकर प्रेसिडेंट बने हैं।
तो ऐसे में आने वाले दिनों में मालदीव्स में टेरर अटैक्स बढ़ते हैं, टूरिस्ट पर अटैक्स होते हैं, तो इसमें हैरत वाली कोई बात नहीं होगी। खासकर भारतीयों को यह समझना होगा भाई कि मालदीव्स अब हमारे लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। भले ही उनकी सरकार के तीनों मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया गया हो, लेकिन उनकी बातों से उनके दिमाग में चल रही नफरत को समझना कोई मुश्किल काम नहीं है। और चूंकि ये लोग वहां की जनता को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसलिए यह भी समझना मुश्किल नहीं है कि मालदीव्स की जनता किस हद तक रेडिकलाइज्ड हो चुकी है कि उसने ऐसे लोगों को वोट दिया, उन्हें जिताया और सरकार में शामिल कराकर उन्हें ताकत दी। वैसे भी इस कांड के बाद भारतीयों के खिलाफ उनकी नफरत अब और ज्यादा खुलकर दिखेगी। इसीलिए लक्षद्वीप जाइए, उसे प्रमोट कीजिए और उसे दुनिया के नक्शे पर लेकर आइए। दोस्तों, आज के वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जिन लोगों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे भी प्रार्थना है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वरना सही और सटीक जानकारियों वाला ये वीडियो आप तक पहुंच नहीं पाएगा। बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें ताकि जैसे ही हमारे यहां से कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए जल्दी से। तो एक और नए वीडियो के साथ मिलता हूं बहुत जल्द। नमस्कार, जय हिंद।